दोस्तों जय हिंद, मैं ex serviceman Pradeep ex serviceman jobs के एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। बैंक Security Guard में दोस्तों भर्ती आई है, जो पोस्ट आई है वो सभी Ex servicemen के लिए रखी गई हैं। कैटेगरी वाइज है, S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस सभी के लिए यहाँ पे पोस्ट रखी गई है। पूरे भारत से apply कर सकते हैं आप लोग और योग्यता दसवीं रखी गई है। तो जानते हैं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से पूरे प्रोसेस को। उससे पहले दोस्तों यदि आप Ex servicemen हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दे और साथ में घंटी का निशान ज़रूर दबा दे, जिससे कि मेरी जो भी नोटिफिकेशन है आपको मिल सके और आप उसका फ़ायदा उठा सके। तो दोस्तों जानते हैं पूरे प्रोसेस को इस वीडियो के माध्यम से। ये जो भर्ती आ रही है दोस्तों उसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस हो गए हैं। तेईस मार्च 2020 से apply करने शुरू हो गए हैं और लास्ट डेट apply करने की रखी गई है 10 अप्रैल 2020। इसमें सभी कैटेगरी के लिए वैकेंसी है, जिसमें S C, S C, O B C, E W S और जनरल सभी के लिए हैं। उसके अलावा दोस्तों एक बात और लिखी यहाँ पे कि this, this person is not identified for reservation under person with disability, यानी जो भी कैटेगरी है उनके लिए भर्ती नहीं है और बैंक को अधिकार है कि वह वैकेंसीज को बढ़ा भी सकता है और घटा भी सकता है। और दोस्तों जो यदि आप S C, S T, O B C हैं तो आपका जो सर्टिफिकेट होगा S C, S T, O B C का वो किस किस के द्वारा साइन किया हुआ मान्य होगा, उसके लिए यहाँ पे डीपली लिखा है दोस्तों कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा मान्य होगा। उसके अलावा additional district magistrate, collector, deputy commissioner, additional deputy commissioner, deputy commissioner, deputy collector, first class stipendiary magistrate, city magistrate, sub division magistrate, not below the rank of first class stipendiary magistrate, taluk magistrate, executive magistrate, extra assistant commissioner, chief presidency magistrate, additional chief presidency magistrate, presidency magistrate, उसके अलावा revenue officer not below the rank of tehsildar से कम उसका रैंक नहीं होना चाहिए। Sub division officer of the area जहां आप रहते हो, और ई डब्ल्यू एस जो है उनके लिए जो आपका सर्टिफिकेट होगा वो किस किस के द्वारा साइन किया हुआ मान्य होगा, तो उसमें भी district magistrate, additional district magistrate, collector, deputy commissioner, additional deputy commissioner, first class stipendiary magistrate, sub division magistrate, Taluka magistrate, executive magistrate, extra assistant commissioner, chief residency magistrate, additional chief residency magistrate, presidency magistrate, revenue officers not below the rank of tehsildar. उसके बाद सब डिवीज़न ऑफिसर जहां आप रहते हो वहां का। जॉब सिक्योरिटी बात करें दोस्तों, जॉब प्रोफाइल यानी काम क्या क्या होगा आपका, तो बैंक में जो काम होता है दोस्तों उसकी देखभाल करना होता है। बैंक की जो भी आइटम है उनकी सिक्योरिटी आपकी ज़िम्मेदारी होगी और कोई अटैक ना कर दे बैंक में। बैंक की प्रॉपर्टी है उसको देखना होगा। उसके अलो उसके अलावा जो इलेक्ट्रॉनिक्स अलार्म सिस्टम उसको देखना होगा। सीसीटीवी सिस्टम है उसको, एक्सरे मशीन्स हैं दोस्तों उनको देखना होगा। जो मेटल डिटेक्टर्स हैं या फिर हैंड हेल्ड मेटल डिटेक्टर हैं उनकी सिक्योरिटी सिक्योरिटी के लिए जो गेट पे लगे होते हैं उनकी देखभाल आपको करनी है। उसके अलावा जो फायर अलार्म सिस्टम है उसको देखभाल करना होगा। फायर फाइटिंग इक्विपमेंट उसकी देखभाल करनी होगी। Work in shift including night shift होगा। उसके बाद सराउंडिंग एरिया को देखना होगा दोस्तों बैंक का जो होता है और जो मैनेजमेंट बोलता है उस काम को आपको करना होगा टाइम टू टाइम जो भी होता है। कौन कौन दोस्तों इसके लिए apply कर सकता है? ऑल इंडिया से कोई भी इसके लिए apply कर सकता है। ये सिटीजन ऑफ इंडिया और ये सब्जेक्ट ऑफ नेपाल के apply कर सकते हैं। ये सब्जेक्ट ऑफ भूटान वो भी इसके लिए apply कर सकते हैं। उसके अलावा आप लोग पढ़ सकते हो, जिसको पढ़ना है वो भी इसके लिए apply कर सकते हैं। एज की बात जहाँ तक है दोस्तों, एज के लिए यहाँ पे लिखा गया है कि जो general S T S C और O B C ex serviceman हैं उनके लिए क्या क्या एज रहेगी। Twenty six year plus actual period of service जो आपने डिफेंस की है, प्लस आपको तीन साल की छूट मिलेगी जनरल को, और फोर्टी फाइव ईयर लास्ट, उससे ज़्यादा नहीं लिया जाएगा। उसके बाद एस टी एस सी के लिए भी दोस्तों वही है, उनको यहाँ पे जो है पाँच साल की छूट दी जा रही है। ओ बी सी है दोस्तों उनको भी यहाँ पे तीन साल की छूट दी जा रही है, प्लस छः साल, तीन साल पर तीन साल छः साल की छूट, और फोर्टी फाइव ईयर से कोई भी अबव नहीं होना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों जो रिलैक्सेशन मिलेगा उसके बारे में लिखा है कि जो भी रिलैक्सेशन गवर्नमेंट के लेटर के अनुसार उनको प्रोवाइड किया गया है या जो मिलता है पहले से वो मिलता रहेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास यदि टेंथ का सर्टिफिकेट है या उसके इक्विवेलेंट आप लोग हैं तो इसके लिए apply कर सकते हो। ग्रेजुएट जो भी है वो इसके लिए apply नहीं कर सकते। दोस्तों यदि सिंपली आप लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट में टेंथ पास लिखवाया हुआ है तो आप इसके लिए अप्लीकेबल हो। दूसरा दोस्तों एक बार और लिखी है इन्होंने कि आपका जो करेक्टर होना चाहिए डिस्चार्ज बुक में एग्जाम्पल होना चाहिए और सेफ वन आप होने चाहिए। एक बात तो दोस्तों और लिखिए यहाँ पे कि यदि आप टेंथ पास भी नहीं हैं लेकिन आपको आर्मी नेवी या एयरफोर्स द्वारा आर्मी स्पेशल सर्टिफिकेट दिया गया है तो आप इसके लिए इक्विवेलेंट हो, बशर्ते है कि आपने कम से कम पंद्रह साल सर्विस की होनी चाहिए।
पे स्केल के बारे में दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि कितना कितना आपको तनख्वाह मिलेगी, उसके बारे में आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है पेमेंट आपको कितनी कितनी मिलने वाली है। सिलेक्शन जो प्रोसीजर होगा दोस्तों उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के टेस्ट जो होगा कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन, उस, उसके बाद फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। और ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन आएंगे उसमें लिखा है दोस्तों कि नॉलेज ऑफ लोकल लैंग्वेज उसमें 20 मार्क का आएगा आपका। उसके बाद नॉलेज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज का 20 मार्क का आएगा। एप्टीट्यूड टेस्ट आएगा दोस्तों 20 मार्क का। अर्थमेटिक टेस्ट आएगा 20 मार्क का और फिजियोमेट्रिक टेस्ट आएगा जो कि 20 मार्क का होगा। टोटल यहाँ पे 100 मार्क का आपका पेपर होगा। उसके अलावा दोस्तों क्या-क्या ज़रूरी बातें हैं वो लिखिए यहाँ पे। फिज-, फिजिकल फिटनेस के बारे में दोस्तों लिखा है यहाँ पे। फिजिकल फिटनेस जो होगा आपका उसमें सबसे पहले आपके पुशअप होंगे और मैक्सिमम स्कोर होगा और तीस बीस जो है क्वालिफाई करने के लिए ज़रूरी है। उसके अलावा सिटअप होंगे जिसमें कि मैक्सिमम तीस हो सकते हैं और बीस क्वालिफाई करने के लिए ज़रू-, ज़रूरी है। वन किलोमीटर रन होगा दोस्तों जिसमें कि मैक्सिमम चालीस स्कोर होगा लेकिन बीस क्वालिफाई करने के लिए ज़रूरी है। टोटल यहाँ पे आपको सौ मार्क मिलेंगे और इसमें क्वालिफाई करने के लिए यदि आपके साठ मार्क के भी हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और बाकी दोस्तों यहाँ पे डिटेल्स में लिखा है, आप लोग देखना चाहे तो देख सकते हो। इसके लिए दोस्तों ऑनलाइन आप लोगों को प्रोसेस करना है, ऑनलाइन इसको भरना होगा। किस किस तरह से फॉर्म भरना दोस्तों उसके बारे में लिखा है कि सबसे पहले आपको वेबसाइट में जाना है, उसके बाद रिक्रूटमेंट ऑफ Security Guard को सेलेक्ट करना है, apply ऑनलाइन करना है, उसके बाद सबमिट करना है और एक बार रीचेक कर देना है। और इसमें जो अप्लीकेशन फ़ीस है वहाँ कोई भी फ़ीस नहीं है, नील, यानी कोई फ़ीस आपको देनी नहीं है। तो दोस्तों ये भर्ती आई है इंडियन ओवरसीज़ बैंक की तरफ से, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग, और जो कि आई है central office seven six three Anna Salai Chennai की तरफ से दोस्तों, और जिसमें कि Security Guard की पोस्ट है। इसकी यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट दी है W W W dot I O B dot in पे जाकर apply करना है। इसका मैं लिंक भी दे दूंगा नीचे। दूसरी बात दोस्तों यहाँ पे जो मेन बात है कि जो वैकेंसीज यहाँ पे टोटल चौबीस रखी गई हैं, जिसमें कि एससी के लिए चार वैकेंसी रखी गई हैं, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए छः, ईडब्ल्यूएस के लिए दो और जनरल के लिए ग्यारह। तो टोटल यहाँ पे टोटल ट्वेंटी फोर वैकेंसीज रखी गई हैं।
और जिसका नोटिफिकेशन दोस्तों मैं अपने व्हाट्सअप ग्रुप में डाल दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन मैंने व्हाट्सअप ग्रुप डाला है, उसमें आप लोग इसका नोटिफिकेशन दे सकते हो, उसको पढ़ सकते हो और उसके बारे में ज़्यादा जान सकते हो। तो दोस्तों एक बात और लिखी यहाँ पे इन्होंने कि जो लोकल लैंग्वेज है उसका जानकारी, उसकी जानकारी आप लोगों को होनी चाहिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।